Hello friends, good morning. और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने DainikStudyPoint YouTube चैनल में। और देखिए आज एक बार फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में ना Haryana Gk के प्रश्न हैं और देखिए हरियाणा के Most Selected Question रहेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप hssc के किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हरियाणा के Most Selected Question इस वीडियो को अवश्य देखना, क्योंकि इसमें ना ऐसे क्वेश्चन हैं जो आने वाले सभी एग्जाम के लिए उपयोगी है। तो देखिए वीडियो को लास्ट क्वेश्चन तक देखना और इसे लाइक करना, शेयर भी कर देना। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप ही के पास आए। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में भी आपके लिए टेस्ट रहेगा, तो आप अपना टेस्ट लगाना और अगर आपने थोड़ी सी भी तैयारी की होगी तो आप इन सभी क्वेश्चनों को सही करके दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से मंदिर का उल्लेख स्कंद पुराण में मिलता है? तो देखिए इसमें देखना है कौन से मंदिर का उल्लेख स्कंद पुराण में मिलता है, तो वह मिलता है कार्तिकेय मंदिर का और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए जो कार्तिकेय मंदिर है ये है कुरुक्षेत्र में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कुरुक्षेत्र में भी ना पेहवा है, वहाँ पर ये मंदिर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से तीर्थ को सात नदियों की धाराओं का संगम माना जाता है? तो देखिए इसमें देखना है कौन सा तीर्थ है जिसको सात नदियों की धाराओं का संगम माना जाता है, तो वह तीर्थ है सन्निहित तीर्थ और इसमें ऑप्शन डी सही है। ठीक है, और देखिए सन्निहित तीर्थ ये भी कुरुक्षेत्र में है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कुरुक्षेत्र में ना थानेसर है, वहाँ पर ये मंदिर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर सात नदियों की धाराओं का संगम माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, वामन पुराण के अनुसार कौन से सरोवर को राजा कुरु ने खुदवाया था? तो देखिए वामन पुराण है, इसके अनुसार कौन से मंदिर को राजा कुरु ने खुदवाया ये देखना है। तो ये खुदवाया है ब्रह्म सरोवर को और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए यहाँ पर ना सूर्य ग्रहण का सूर्य ग्रहण पर मेला लगता है और यहाँ पर श्रद्धालु स्नान भी करने आते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये वामन पुराण के अनुसार राजा कुरु ने इसको खुदवाया था, ऐसा माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा सरोवर है जो चारों ओर से पक्का है? तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा ऐसा सरोवर है जो चारों ओर से पक्का है, तो वह सरोवर है ब्रह्म सरोवर और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए इसका वर्णन ना अलबरूनी की किताब है, किताब अल हिंद, उसमें भी आता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा मंदिर है जिस स्थान पर सीता देवी धरती में समा गई थी?
तो देखिए इसमें देखना है कि कौन सा ऐसा मंदिर है जिस स्थान पर सीता देवी धरती में समा गई थी, तो वह मंदिर है सीता माई मंदिर। इसमें ऑप्शन सी सही है। ठीक है, और देखिए ये मंदिर है करनाल में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और करनाल में भी ना नीलोखेड़ी है, वहाँ पर ये मंदिर है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा हैरिकेन किस खिलाड़ी को कहा जाता है? तो देखिए ये क्वेश्चन अभी जो पीटीआई का पेपर हुआ था उसमें भी आया था। तो हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है, ये जाना जाता है कपिल देव को, और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए जो कपिल देव है इसका संबंध है ये है चंडीगढ़ से, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इसका जन्म हुआ था, ये हुआ ये छः जनवरी उन्नीस सौ उनसठ को, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, बहादुरगढ़ नगर किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? तो देखिए जो बहादुरगढ़ नगर है ना, ये ना ही तो ये एन एच ट्वेंटी टू पर है और ना ही ये एन एच टेन पर है। तो देखिए बहादुरगढ़ नगर ना ये एन एच नाइन पर है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, साक्षी मलिक ने किस भार वर्ग में रियो ओलंपिक 2016 में कांस्य पदक अर्जित किया? तो देखिए साक्षी मलिक है, इन्होंने किस भार वर्ग में रियो ओलंपिक में 2016 में कांस्य पदक प्राप्त किया? तो ये किया अठावन केजी में, और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए जो साक्षी मलिक है इसका संबंध रोहतक से है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और रोहतक में भी ना मोखरा है, वहाँ से इसका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला रेसलर कौन है जिसे डब्ल्यू डब्ल्यू ई का दर्जा प्राप्त है? तो देखिए इसमें देखना है भारत की प्रथम महिला रेसलर जिसे डब्ल्यू डब्ल्यू ई का दर्जा प्राप्त है, तो वह महिला है कविता दलाल, और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए जो कविता दलाल है इसका संबंध है ये है जींद डिस्ट्रिक्ट से, और जींद में भी ना जुलाना है, वहाँ से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसको ना हार्ड केडी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक सामानों के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक सामानों के लिए पंचकुला जिला प्रसिद्ध है, और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, महाभारत काल में पानीपत जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए महाभारत काल में पानीपत जिले को वानप्रस्थ से जाना जाता था, और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की सबसे छोटी नदी कौन सी है?
तो देखिए हरियाणा की सबसे छोटी नदी है वह नदी है थापना नदी और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए इसकी जो लंबाई है ये है केवल पंद्रह किलोमीटर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए हरियाणा की सबसे लंबी नदी है वह है घग्गर नदी और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए इसकी जो लंबाई है ये है 250 किलोमीटर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। देखिए हरियाणा की सबसे छोटी नदी थापना नदी है जो कि 15 किलोमीटर है और सबसे लंबी नदी घग्गर नदी है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा की प्रथम महिला वन प्रमुख कौन है? तो देखिए हरियाणा की प्रथम महिला वन प्रमुख तो ये है अमरिंदर कौर और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, भारत और एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म कहाँ पर है? तो देखिए भारत और एशिया का सबसे बड़ा पशु फार्म ये है हिसार में और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा बल छावनी का कैंप कहाँ पर है? तो देखिए राष्ट्रीय सुरक्षा बल छावनी है, इसका कैंप है ये है गुरुग्राम में और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा वित्त निगम का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देखिए हरियाणा वित्त निगम है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है ये देखना है। तो इसका मुख्यालय है ये है चंडीगढ़ में और इसमें ऑप्शन बी सही है। ठीक है, और देखिए वित्त निगम है, इसकी स्थापना कब हुई? तो ये हुई एक अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। एक अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ में इसकी स्थापना हुई और इसका मुख्यालय चंडीगढ़ में है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य महिला आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? तो देखिए हरियाणा राज्य महिला आयोग है, इसका मुख्यालय है इसका मुख्यालय है पंचकुला में और इसमें ऑप्शन ए सही है। ठीक है, और देखिए हरियाणा राज्य महिला आयोग इसकी अध्यक्ष ये प्रतिभा सुमन है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए इसकी जो उपाध्यक्ष है ये है प्रीति भारद्वाज, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा नृत्य है जो लड़के के विवाह के अवसर पर महिलाओं द्वारा किया जाता है? तो देखिए ऐसा नृत्य है वह है खोड़िया नृत्य और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, अल्हड़ बीकानेरी की रचना कौन सी है? तो देखिए अल्हड़ बीकानेरी है, इसकी रचना है भज प्यारे तू सीताराम और घाट घाट में घूमे। तो देखिए ये दोनों ही रचनाएं अल्हड़ बीकानेरी की है, तो इसमें ऑप्शन सी सही है, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम निजी मेट्रो किस जिले में चलाई गई?
तो देखिए भारत की प्रथम निजी मेट्रो ये चलाई गई गुरुग्राम में और इसमें ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से केसर ए हिंद किसे कहा जाता है? तो देखिए केसर ए हिंद किसे कहा जाता है ये देखना है। तो ये कहा जाता है राय मुरलीधर को और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, शंभू दयाल की रचना कौन सी है? तो देखिए इसमें देखना है शंभू दयाल है, इसकी रचना कौन सी है? तो ये रचना है इसकी रुक्मणी मंगल और इसमें ऑप्शन ए सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है? तो देखिए हरियाणा के वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं ये है कंवरपाल और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय किसके पास है? तो देखिए वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ये मंत्रालय है कमलेश ढांडा के पास और इसमें ऑप्शन डी सही है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन ए है लोहारू, बी है बलरामगढ़, सी है पानीपत और डी है हिसार। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ओके। और देखिए दूसरा क्वेश्चन है, हरियाणा का सबसे कम विधानसभा क्षेत्र वाला जिला कौन सा है? तो देखिए इसमें देखना है कि हरियाणा का सबसे कम विधानसभा वाला जिला, ऑप्शन ए है पंचकुला, बी है फरीदाबाद, सी है पानीपत, डी है हिसार। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और देखिए इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको एक ही कमेंट में करने हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये थी आज की हमारी वीडियो। ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन के बटन को भी दबा लेना ताकि हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आप ही के पास आए। Thank you.